पंजाब के सियम भगवंत्मान 16 अप्रेल को राज के लोगों को बहुत बड़ी खुश खबरी देने जा रहे हैं कयास लगाये जा रहे हैं कि भगवंत्मान शनिवार को हर परिवार को हर महिने 300 यूनिट बिजली फ्री देने का तुफा दे सकते हैं भगवंत्मान ने बिजली फ्री करने के वादे को पूरा करने के लिए इस हफते की शुरुवात में दिल्ली जाकर आम आदमी पार्टी के मुखेया अर्विंद केजरीवाल से मुलाखाद भी की थी बतादे कि आम आदमी पार्टी ने विधान सबाद चुनाफ के दौरान हर परिवार को हर महिने 300 यूनिट बिजली फ्री देने का वादा किया था आम आदमी पार्टी की ओर से अभी तक ये वादा पूरा नहीं किया गया है इसी के चलते विपक्ष ने भगवंत मान की सरकार पर सवाल भी ख़़ए किये हैं लेकिन इस हफते भगवंत मान ने बिजली फ्री करने के वादे को पूरा करने के लिए कई मीटिंग भी की हैं सुमबार को राज के मुक सचेव और कई बड़े अधिकारियों ने दिल्ली के सियम अरविंद केजरिवाल से मुलाखात की थी इसके बाद सियम भगवंत मान खुद दिल्ली पहुँचे थी और कहा था कि वो जल्द ही राज के लोगों को बड़ी खुश खबरी देंगे हाला कि दिल्ली के सियम और पंजाब के अधिकारियों के बीच हुई मीटिंग को मुद्दा बना कर विपक्ष ने भगवंत मान को खेरा है विपक्ष ने आरोप लगाया है कि पंजाब की सरकार को अरविंद केजरिवाल दिल्ली में बैट कर चला रहे है सियम भगवंतमान ने अर्विन केजरिवाल और पंजाब के अधिकारियों के बीच हुई मीटिंग का बचाव किया है भगवंतमान का कहना है कि उन्होंने ही अधिकारियों को अर्विन केजरिवाल के पास भेजा था भगवंत मान ने आगे भी अधिकारियों को दिल्ली भेशते रहने का दावा किया मूदा कि कौन अपिलिशन है किते अपिलिशन न já 2300 के जिते में इस तारा थारा ने टेख नुक टेख क्रिटिसिजम बास्ते क्रिटिसिजम ना करो लोक आपी जवाब दिदेंगे मैं मैं आउनारे दिनाचभी अपने अफ्सरानों तिली पे जूँगा रूजराथ के जूँ तामिल नाटू के जुगा है, स्टालेन आये सिगे, स्कूल देखे गए स्टाइक में, लैट में फेड़े, ट्रंप दी वाइक स्कूल देखे गए सिगे, ओ तो तो नहीं कांगर्स ने कहा है कि ट्रंप को नहीं सिना रहा है, कली क्यों आगी दरो देखन, हट है, चंग यह ची क्या है?